Hello, welcome to my YouTube channel all exam trick. तो मैंने आपको पढ़ाया था jharkhand geography का टॉपिक था जो कि था आपका uh, स्वरूप एंड उसका ऊंचावच। और आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ ज्योग्राफी ही झारखंड का, बट टॉपिक है आपका भूगर्भिक संरचना। तो उससे पाँच छः क्वेश्चन जो भी ऑब्जेक्टिव के हैं वो मैं आपको पढ़ा देती हूँ जो कि प्रीवियस एग्जाम में आ चुके हैं। किन चट्टानों को धात्विक खनिज का भंडार कहा जाता है? तो धारवाड़ युगीन को। धारवाड़ युगीन चट्टानों को क्या किया जाता है? धात्विक खनिज इसमें का भंडार पाया जाता है, मतलब मिनरल, मिनरल्स, मेटेलिक मिनरल्स। धात्विक खनिज मीन्स हुआ मेटेलिक मिनरल्स। कौन से युग में, कौन सा एरा में पाया जाता है? धारवाड़ युगीन में चट्टान में पाया जाता है। तो इसका थोड़ा सा व्याख्या भी पढ़ते हैं। धारवाड़ युगीन चट्टानों को धात्विक खनिजों का भंडार कहा जाता है। झारखंड में इस क्रम को कोल्हान श्रेणी के नाम से भी जाना जाता है, जो कि आपका पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला का जो क्षेत्र है उसको, इस क्षेत्र में आपका धारवाड़ का चट्टान और धारवाड़ का जो खनिज है, मिनरल्स है, वो पाया जाता है आपको धात्विक मिनरल्स। कहाँ पे? तो कोल्हान का क्षेत्र जो कि तीन डिस्ट्रिक्ट है आपका, पूर्वी, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां। मतलब धारवाड़ क्रम में धात्विक खनिजों का जमाव बड़े पैमाने पर हुआ, मतलब मेटेलिक जो है इसमें मिनरल्स ज़्यादा है और इन खनिजों में ज़्यादा, इसमें आप जान सकते हैं कि आयरन, कॉपर, बॉक्साइट, निकेल, सोना, मैगजीन, चांदी, टिन आदि प्रमुख है। क्योंकि हम पर जानते भी हैं कि हमारा जो नीचे का जो साउथ क्षेत्र है वो मेटेलिक मिनरल के लिए थोड़ा ज़्यादा जाना जाता है, तो आप ऐसे भी इसको याद कर सकते हैं। आ जाते हैं अपना next question, question number two पे। तो आपका क्वेश्चन नंबर टू है, इस उस पठार का नाम है जो झारखंड में दक्कन जैव भौगोलिक प्रांत का हिस्सा है। तो इसका आंसर है छोटा नागपुर पठार। ये आप इसका व्याख्या थोड़ा पढ़ते हैं। छोटा नागपुर की पथरीली परतों के भूवैज्ञानिक अध्ययन से पता चला है कि इसमें अति प्राचीन गोंडवाना महाद्वीप की चट्टानें हैं, यानी इस पठार का विकास बहुत ही पुराना है, क्योंकि गोंडवाना महाद्वीप का चट्टान है। या दक्कन पठार का पूर्वोत्तरी खंड था जो दक्कन तख्ते के साथ साथ गोंडवाना के खंडित होने पर आज से लगभग 12 करोड़ वर्ष पहले अलग होकर 5 करोड़ वर्षों तक जो है उत्तर दिशा में प्रवाहित होते रहा और फिर यूरेशिया से जाकर टकराया। तो आप इसे थोड़ा ज्योग्राफी को, अगर आप इंडियन ज्योग्राफी पढ़ते हैं या आप वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। क्योंकि अभी मैं झारखंड जी के का ज्योग्राफी पढ़ा रही हूँ तो मैं उतना डिटेल में नहीं जाऊँगी। आपको पाँच छः जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो भी इम्पोर्टेंट है, जो प्रीवियस एग्जाम में आ चुके हैं, मैं उसका पढ़ा दे रही हूँ।
अब next second question, third question है, झारखंड का मुख्य प्राकृतिक प्रभाग है तो छोटा नागपुर का पठार है। छोटा नागपुर का पठार इसका मुख्य ये पंचायत सेक्रेटरी 2018 का एग्जाम हुआ था, उसका क्वेश्चन है। तो झारखंड का मुख्य प्राकृतिक प्रभाग छोटा नागपुर का पठार है। छोटा नागपुर का पठार तीन छोटे छोटे पठारों से मिलकर बना है, जिसमें रांची का पठार, हजारीबाग का पठार और कोडरमा का पठार है। आप इसके याद रखिएगा, छोटा नागपुर का पठार का तीन पठारों से मिलकर बना है, रांची, हजारीबाग और कोडरमा का पठार से मिलकर बना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जरूर याद रखें। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। छोटा नागपुर पठार डैश चट्टानों से बना होता है। छोटा नागपुर पठार प्री कैम्ब्रियन चट्टानों से बना होता है। छोटा नागपुर पठार प्री कैम्ब्रियन जो कि लगभग 540 मिलियन वर्ष से अधिक पुरानी चट्टानों से बना है। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो पारसनाथ पहाड़ी है। अब हमारा ये टॉपिक खत्म हो चुका है और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें और आगे और अधिक टॉपिक्स पढ़ने के लिए आप मुझे कमेंट पे ज़रूर बताएं और इसे शेयर करें, तो मैं आपको पढ़ाऊँगी। क्योंकि अब एग्ज़ाम नज़दीक है, जैसे सेक्रेटेरिएट का एग्ज़ाम, तैयारी ज़ोरों शोरों से करें। वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है, 2025 वैकेंसी है, जो कि आपके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, इसे ना खोएं। Thank you.